Hello Leos, welcome to Guruma Hindi Tarot। और ये रीडिंग है OCTOBER के CURRENT FEELINGS के बारे में। सो, इस रीडिंग में मैं ये देखने की कोशिश करूँगी कि वो पर्सन जिसके बारे में आप सोच रहे हैं ये वीडियो देखते वक्त वो आपके बारे में क्या फील कर रहे हैं OCTOBER के मंथ में, वो वैसा क्यों फील कर रहे हैं, उसके पीछे रीज़न क्या है, और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि ये पर्सन अपनी फीलिंग्स खुद क्यों नहीं आपको बताता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। Messages for Leos. Nine of Cups, the High Priestess, Ten of Cups, Ace of Pentacles, and, um, Six of Pentacles. Okay. So हमारे पास है Nine of Cups. So clearly ये वो पर्सन है जो ड्रीम्स देखने में एक्सपर्ट है। ओके, चाहे वो सोते हुए हो चाहे वो जागते हुए हो, ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा फैंटेसाइज करता है और, uh, इनकी फैंटेसीज भी काफ़ी इंटरेस्टिंग होती है। इनके ख्यालों में आप दोनों ऑलरेडी साथ में हैं, आप दोनों ऑलरेडी मैरिड हैं, आप दोनों की लाइफ परफेक्ट है, आप दोनों वो सारे ड्रीम्स पूरे कर रहे हैं जो उन्होंने देखे थे। सो, लगता है कि इस पर्सन की जो फीलिंग्स है आपके लिए वो इतनी ज़्यादा है कि उन्हें लगता है अगर उन्होंने आपको अपनी फीलिंग्स बताई तो आप ओवरवेल्म्ड हो जाएँगे। आपको लगेगा कि ये तो कुछ ज़्यादा ही हो गया, आप इसे हैंडल नहीं कर पाएँगे, या आपको लगेगा कि वो बहुत चीज़ी हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट शो कर रहे हैं, जो कि, अम, आपको वियर्ड लग सकता है। हो सकता है आप में से बहुत सारे केसेस में ये एक नया रिलेशनशिप हो और ये पर्सन इस वजह से भी हेजिटेट कर रहा है। उन्हें लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि आप, अम, उन्हें डेस्परेट समझ ले, आप उन्हें क्रेजी समझ ले और, अ, फिर इसके बाद आगे बात बढ़े ही ना। सो इन्हें डर है कि अगर इन्होंने अपनी फीलिंग्स आपको एज इट इज बताई तो हो सकता है कि वो आपकी फ्रेंडशिप भी लूज कर दे, जहाँ तक भी आप दोनों आए हैं वहाँ से आगे बढ़ना मुश्किल हो जाएगा। सो द हाई प्रीस्टेस के साथ ये पर्सन हालाँकि अपनी फीलिंग्स को आपसे छुपा नहीं सकता। एक अच्छा तरीका ये है जानने का कि इनकी फीलिंग्स क्या है, वो है अपनी फीलिंग्स को, um, केयरफुली वॉच करना या केयरफुली सुनना, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों इस वक्त एनर्जेटिकली कनेक्टेड हैं और, uh, जो भी ये पर्सन फील कर रहा है वो आप भी फील कर पाएँगे। द हाई प्रीस्टेस के पास एक बहुत स्ट्रॉन्ग इंट्यूशन है जो उसे बिल्कुल सही डायरेक्शन में गाइड करता है। सो अपनी फीलिंग्स पर ध्यान दीजिए, अपने इंट्यूशन पे ध्यान दीजिए, क्योंकि आपको अपनी फीलिंग्स और इंट्यूशन के थ्रू इनकी फीलिंग्स और इनके ड्रीम्स के बारे में पता चलेगा।
ओके, सो हो सकता है कि आप इन्हें ड्रीम्स में देखें या मे बी आपके मन में कुछ ख्याल आए और आपको लगे कि आपके मन में ऐसे ख्याल क्यों आ रहे हैं इनके लिए। um, आप तो ऐसा कभी उनके बारे में सोचते नहीं थे या आपने ऐसा कभी फील नहीं किया, बट अचानक से ऐसी कोई फीलिंग आ सकती है, ऐसा कोई ख्याल आ सकता है। सो वो इसलिए आ रहा है क्योंकि ये पर्सन आपके लिए वैसा ही फील कर रहा है, आपके लिए वही चीज़ें फील कर रहा है और, um, इसी वजह से आपको भी पता चलेगा कि वो आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं। सो, आपकी फीलिंग्स, आपका इंट्यूशन आपको बिल्कुल एग्जैक्ट आइडिया दे रहे हैं इस पर्सन की फीलिंग्स और ड्रीम्स के बारे में। ओके, सो काफ़ी कुछ रिवील होगा। अगर ये पर्सन आपसे कुछ छुपाना भी चाहे तो छुपने वाला नहीं है। ऑल्सो ना सिर्फ एनर्जेटिकली आप इनकी फीलिंग्स को महसूस कर पाएंगे क्योंकि आप सोल लेवल पे कनेक्टेड हैं, बल्कि आप फील कर पाएंगे इनके बॉडी लैंग्वेज से भी। इस पर्सन का बिहेवियर जैसा आपके आसपास होगा उससे आपको बहुत सारे हिंट्स मिल जाएंगे। ओके, आपको ऐसा लगेगा कि या तो ये पर्सन आपको अवॉइड कर रहा है, ओके, आपसे बात कर रहे हैं तो आपसे नजरें नहीं मिलाना चाहते, या फिर, um, you know, आपको देखते हैं तो बहुत ज़्यादा स्माइल करते हैं। आपको किसी ना किसी तरीके से समझ में आ जाएगा कि ये पर्सन आप में बहुत इंटरेस्टेड है, बट, uh, लगता है जैसे हेजिटेट कर रहे हैं और नहीं चाहते कि आपको ज़्यादा कुछ पता चले, इसलिए आपसे दूरी बना रहे हैं। ऑल्सो हमारे पास है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स। इस पर्सन को आपकी ज़रूरत है बहुत ज़्यादा। इस पर्सन को आपका प्यार चाहिए, इस पर्सन को आपका सपोर्ट चाहिए। जब से आप आए इन्हें पता चला है कि ये प्यार किस हद तक चाहिए, इनके लिए कौन सी चीज़ें इम्पोर्टेंट है। सो, लगता है कि आपने इनको ये फील करवाया है कि इन्हें भी ज़रूरत है एक लवर की, एक रोमांटिक पार्टनर की। इससे पहले इन्हें लगता था कि लाइफ में जितना है जो भी है काफ़ी है, वो अपना ख्याल रख सकते हैं और उन्हें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है फैमिली और फ्यूचर के बारे में। चीज़ें अपने आप होती जाएंगी और लाइफ यूं ही चलती जाएगी। वैसे भी लव रिलेशनशिप कोई इतनी इम्पोर्टेंट चीज़ नहीं है कि उसके लिए कोई एफर्ट करे, उसके लिए कोई इतना परेशान हो। लाइफ पार्टनर तो कोई भी बन सकता है। उन्हें लगता था कि जिस तरीके से लोग रिलेशनशिप्स बदल लेते हैं और मूव ऑन कर जाते हैं वो इतना भी मुश्किल नहीं होता है और हमेशा पॉसिबल होता है अपने पास्ट के पर्सन को रिप्लेस करना और इतनी डीपली कोई भी किसी से अटैच नहीं होता। ये इनका पर्सपेक्टिव था, बट uh, अब ये पर्सपेक्टिव बदल चुका है। उन्हें लगता है कि अगर वो किसी से डीपली अटैच नहीं हो सकते।
तो फिर उस रिलेशनशिप को वो एंजॉय भी नहीं कर सकते। फ़र्क आ गया है इनके बिहेवियर में। पहले इन्हें लगता था कि रिलेशनशिप सिर्फ और सिर्फ प्रॉब्लम्स ही लेके आते हैं, फीलिंग्स कुछ भी अच्छा नहीं करती, सिर्फ इंसान को मजबूर कर देती है। और अब ये पर्सन समझ पा रहा है कि अगर लाइफ में फीलिंग्स ही ना हो तो फिर किसी चीज़ का कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा, कोई भी चीज़ इंपॉर्टेंट रही नहीं जाएगी। ये फीलिंग्स ही हैं जो हमें ज़िंदा महसूस करवाती है और कनेक्टेड महसूस करवाती है एक दूसरे से। सो, अब लगता है कि ये पर्सन फीलिंग्स से डरता नहीं। पहले इनके मन में फीलिंग्स को लेके बहुत डर था जो कि अब निकल चुका है। तो एस ऑफ पेंटिकल्स के साथ इन्हें लगता है कि इन्हें ऑफर हुआ है वो लव जो इन्हें हमेशा से चाहिए था और ये इसे एक्सेप्ट करना चाहते हैं, बट धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि जैसा कि मैंने कहा ये पर्सन आपको लूज़ नहीं करना चाहता। हालांकि ये एक जनरल रीडिंग है तो ये सबसे रेजोनेट नहीं होगी, एनर्जी रिवर्स हो सकती है अगर आप क्रॉस वॉचर हैं। इसके अलावा अगर आप पिछले वीक की रीडिंग देखना चाहें तो उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और क्या मैसेजेस हैं आपके लिए। Messages for Leos, Three of Wands, the World in Reverse, Queen of Cups, and the Lovers. Okay, so Three of Wands. ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों के लिए, या मे बी ये डिस्टेंस आपको इसलिए महसूस हो रहा है क्योंकि अभी ये पर्सन आपके करीब आने की ज़्यादा कोशिशें नहीं कर रहा या खुल के कुछ कहना नहीं चाहता। द वर्ल्ड रिवर्स में है तो इसका मतलब है इस पर्सन के लिए पेशेंस रखना बहुत मुश्किल है। ओके, इन्हें इनका वर्ल्ड मिल गया है, इन्हें पता है कि इन्हें किसके साथ अपनी लाइफ स्पेंड करनी है, बट इस वर्ल्ड को क्लेम करना उन्हें लगता है कि वो एक बिल्कुल अलग बात है। इसे सच्चाई में बदलना वो एक बहुत मुश्किल काम है। ऑल्सो ये पर्सन आपको क्वीन ऑफ सोर्ड्स की तरह देखता है कभी-कभी। उन्हें लगता है कि आप बहुत स्टबर्न हो सकते हैं, बहुत ज़िद्दी हो सकते हैं अपने आइडियाज़ को लेकर, और, अ, उन्हें इस चीज़ से डर लगता है। उन्हें लगता है कि मे बी आप उन्हें नेगेटिवली देखेंगे, आपको लगेगा कि यह पर्सन बस यूं ही फ्लर्ट करता है या फॉल्स प्रॉमिसेस देता है जिसको पूरे करने का इरादा उनका नहीं है क्योंकि वो जल्दबाजी में है और आपके क्लोज आना चाहते हैं। सो, ये बहुत फूक फूक के कदम रख रहे हैं, ये नहीं चाहते कि आप इस तरीके से सोचें। क्वीन ऑफ कप्स के साथ ये पर्सन आपको परफेक्शन की तरह देख रहा है। जितना लव आपके पास है ऑफर करने को वो, वो सब चाहते हैं, बट फिलहाल उन्हें पेशेंस रखना पड़ रहा है और ये अपने आप में उनके लिए बहुत बड़ा पेन है। चलिए देखते हैं आपके लिए ओरेकल मैसेज क्या है।
Warrior woman, okay, तो वॉरियर वुमन आपसे कह रही है कि आप स्ट्रांग हैं, आप जानते हैं कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं, और, अ, इस पॉइंट पे आगे बढ़ना भी ज़रूरी है। सो, लगता है जैसे टारो आपको कह रहा है कि आप जो है वही बने रहिए, ओके, एंड आपका काम बस रिस्पॉन्ड करना है, किसी को अप्रोच करना या कुछ कहना नहीं। अगर कोई कुछ कहता है तो अपने अकॉर्डिंग रिस्पॉन्ड कीजिए, बस इतना ही आपको करना है। तो यह है रीडिंग इस बारे में कि उनकी CURRENT FEELINGS क्या है OCTOBER के मंथ में। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching, till next video, bye.